इस ऑटो के साथ पूरे विश्व में इनकी पहचान बनी। जिस ऑटो पे बैठ करके इन्होंने मुख्यमंत्री तक के लिए सफ़र तय किया और प्रधानमंत्री का सपना देख रहे थे, उस उस ऑटो वालों के क्या हालात हैं कभी इन्होंने जानने की कोशिश नहीं करी। ऐसी पार्टी जिसके पास पोस्टर लगाने के लिए पैसा नहीं था, आज वो अरबों रुपए के फंडिंग्स कैसे कर रही है, कैसे वो बिना भ्रष्टाचार किए हुए अपने एक एक सीट के ऊपर, जिसके ऊपर हमने सुना है कि पाँच से दस करोड़ रुपया कम से कम एक विधायक के लिए लगता है, तो पूरे देश में आप विधायकी लड़ा रहे हो, कहाँ से आ रहा है वो पैसा? आज भी हम उसी हालात में ऑटो ड्राइवर हूँ। इतना सब होने के बावजूद जिनको हमने मंत्री बनाया, जिनको हमने विधायक बनाया, या जो हमारे ऊपर के अधिकारी थे, सब करोड़ों अरबों रुपए में घूम रहे हैं। ईमानदारी का कोई पैमाना नहीं है, यह खुद के अंदर से एक विश्वास होता है। हम कल भी विश्वास के साथ खड़े थे, आज भी खड़े हैं, सीना ठोक के बात करते हैं। अगर किसी के अंदर दम है तो आए, चैलेंज करें मेरी इस बातों के ऊपर कि मैं गलत बोल रहा हूँ। आए, कोर्ट में चलते हैं ना इनकी बेईमानी के खिलाफ, आए मेरे ऊपर दावा करें, ये ठोके दावा, हमारी पूरी टीम खड़ी है, किसी ने भी कुछ कहा हो उन सबकी जिम्मेवारी मैं लेता हूँ, दावा ठोकें, इनको नंगा कर दूंगा, इतने सबूत है मेरे पास इनके खिलाफ।
सर क्या नाम है आपका?
इंद्रजीत सचदेवा।
इंद्रजीत जी, aam aadmi party के साथ शुरुआती दिनों में रहे, क्या arvind kejriwal उस वक्त नजर आते थे और आज arvind kejriwal क्या है?
उस वक्त एक मासूम चेहरा था, आज एक घाघ चेहरा समझ में आ रहा है।
ऑटो यूनियन के दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष।
भेड़िए भेड़िया गाय की खाल में था।
बताओ पहले अपने बारे में।
इंद्रजीत सचदेवा नाम है। ऑटो परिवार, जिस ऑटो के साथ पूरे विश्व में इनकी पहचान बनी, जिस ऑटो पे बैठ करके इन्होंने मुख्यमंत्री तक के लिए सफ़र तय किया और प्रधानमंत्री का सपना देख रहे थे, उस उस ऑटो वालों के क्या हालात हैं कभी इन्होंने जानने की कोशिश नहीं करी। हम लोग जुड़े थे इसलिए कि, कि हमारे ना साथ बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार हुआ जा, करता होता था। शीला दीक्षित सरकार ने हमें लूट लिया था, तो इनका कहना था कि फाइनेंसर माफिया को जेल में डालूंगा, लेकिन फंड रेजिंग पार्टीज में उन्हीं फाइनेंसरों से ये पैसा लेते थे, उन्हीं फाइनेंसरों से पैसा लेकर के इन लोगों ने हम लोगों को लूटा। उन लूटने वाले फाइनेंसर के साथ मिलकर सरकार बना रहे हैं और उनके कुछ फाइनेंसर आज विधायक भी हैं। हमने कई घोटाले पकड़े, इंडिविजुअली तौर पे मैं पार्टी की तरफ से संगठन को देखता था, सारे काम करता था, वायदे हम करते थे लोगों से, इनके ब्याह पर वायदे हम चलते, मेरी आवाज़ में आईवीआर मैसेजेस जाते थे मेरे ट्रांसपोर्ट सेक्टर में, तो लोग पूछते थे कि भाई साहब क्या हुआ वायदे का। हम शर्मिंदा हैं जी, हम उनके वायदों को कैसे पूरा करें, क्योंकि इन्होंने तो मेरे को साफ बोल दिया था कि इंदर मैं अब किसी का ऑटो वाले का काम नहीं करूंगा। इन्होंने मेरे को मना किया कि अब आप प्रचार करो, तो मैंने इनसे बोला था कि मैं आपके यहाँ नौकरी नहीं करता हूँ, ना मुझे विधायक बनना, ना मैं मैं अपनी औकात जानता हूँ, मैं ऑटो ड्राइवर हूँ, मुझे ऑटो ड्राइवर बन के रहना है, लेकिन मैं भ्रष्टाचार में आपका साथ नहीं दूंगा। आपको ऑटो वालों के काम करने के लिए मुख्यमंत्री बनाया, आपको काम करने होंगे, आप नहीं करोगे, कहते बोलते कैसे हो। मैंने वहीं रिजाइन दिया कि मैं आज के बाद आपके साथ नहीं आपके दफ्तर में आऊँगा। हमने अपनी एनजीओ बनाई और हम लड़ाई लड़ रहे हैं। लेकिन एक बात करना चाहता हूँ मैं, जब ये पार्टी में आए थे, जब इनकी पार्टी बनी थी, तो ये पैसे के लिए रोते थे। हमारे ऑटो के पीछे पोस्टर लगते थे तो हम उस पोस्टर को खरीद के लगाते थे, ये फ्री में नहीं लगाते थे। हम इनको पैसा देते थे कि मेरी गाड़ी पे पोस्टर लगाओ, उस पोस्टर को हम संभाल के रखते थे। उन, उस ऐसी पार्टी जिसके पास पोस्टर लगाने के लिए पैसा नहीं था, आज वो अरबों रुपए के फंडिंग्स कैसे कर रही है, कैसे वो बिना भ्रष्टाचार किए हुए अपने एक एक सीट के ऊपर, जिसके ऊपर हमने सुना है कि पाँच से दस करोड़ रुपया कम से कम एक विधायक के लिए लगता है, तो पूरे देश में आप विधायकी लड़ा रहे हो, कहाँ से आ रहा है वो पैसा? कहीं ना कहीं तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ कर रखी है आपने। अब आपको शर्म आ रही है कि मैं जेल में चला गया। इनकी वाइफ एक बड़ा मासूम सा चेहरा बना के फिर से दूसरी तरह से दूसरी केजरीवाल एक बड़ा मासूम चेहरा बना के दिल्ली की औरतों को ठगने का काम कर रही हैं कि आपके नाम के हजार रुपये जरूर आएंगे। शर्म नहीं आती आपको? इस, इन हालातों में पहुंच गए फिर उन लोगों को ठग रहे हो आप लोग। शर्म आनी चाहिए केजरीवाल को और उनके चमचों को। हम ऑटो वाले बुरी तरह से त्रस्त हैं इनके। आज बुराड़ी अथॉरिटी या दिल्ली भी तेरह अथॉरिटीज़ हैं, इन अथॉरिटी में चले जाओ, करप्शन इतना बढ़ चुका है कि जिसके बारे में आप सोच नहीं सकते। आप इंडिविजुअली तजर्बा कीजिए, अपना कैमरा रख के लाइसेंस बनवाने जाइए, देखिए आपके साथ क्या होता है। इन्होंने फेसलेस एक स्कीम लागू करी कि आप किसी को जाने की ज़रूरत नहीं है। जानते हो मेरे मोबाइल में अभी भी सबूत हैं कि आदमी मर गया 2017 में, 2018 में गाड़ी दे दी, उसके नाम का परमिट दे दिया। अब उस परमिट पे चलने वाला कत्ल कर दे, बदमाशी कर दे, दोबारा निर्भया केस कर दे, किसको पकड़ेंगे ये? कौन रिस्पॉन्सिबल है उसका? उसकी लड़ाई हम लड़ रहे हैं।
यानी किस स्तर पर घोटाला हो रहा है वो आप बखूबी तरीके से जानते हैं, किस स्तर पर भ्रष्टाचार हुआ है वो भी पहचानते हैं, और शायद यही वजह है कि आप लोगों को इस तरीके से नकारा गया aam aadmi party में।
मैम, दस हजार ऑटो की परमिट निकले थे गोपाल राय के मंत्रालय जब मंत्री रहते हुए। मैं उस केस का, उस घोटाले को पकड़ने वाला आदमी हूं और मैंने इसका सीएम केजरीवाल को इसकी सूचना दी थी लगभग ढाई बजे कि ये घोटाला चल रहा है, पच्चीस हज़ार एक ऑटो के ऊपर रेट है। जिसके बाद जांच हुई तो जांच के बीच में तकरीबन अथॉरिटी के सारे ऑफिसर, स्पेशल कमिश्नर से लेकर सब बदल दिए गए और गोपाल राय का मंत्रालय भी उसी केस के अंदर गया था। वही गोपाल राय जब दिल्ली सरकार के बीच में वो दिल्ली aam aadmi party का जब वो बना अध्यक्ष, तो उन्होंने हम लोगों को परेशान करना शुरू कर दिया। ये पूरी तरह नाक तक इनका डूबा हुआ है। हाल ही में मैंने एक केस किया हाई कोर्ट में इसी कोरोना के दौरान। कोरोना एक ऐसा समय था कि जिसके समय, जिस समय में पूरी दिल्ली या पूरा देश त्राहिमाम कर रहा था। हम ऑटो वालों के हालात बहुत बुरे हो गए थे क्योंकि हम डेली कमाने और खाने वाले लोग हैं। हम लोगों की फाइनेंसरों ने गाड़ियाँ छीन ली। गाड़ियाँ छीनने के बाद बिना ड्राइवर को बताए हुए, बिना परमिट होल्डर को बताए हुए उन लोगों ने हमारे गाड़ियों को अपने नाम ट्रांसफ़र करवा लिया, फेसलेस स्कीम का नाम लेके। हमने बताया कि ये गड़बड़ हो रही है, इन्होंने नहीं माना। बार बार केजरीवाल को पत्र लिखे, मुझे पता होता तो मैं लेके आता अपने साथ सारे सबूत, सारे ईमेल्स लेके आता कि यहाँ पे गड़बड़ हो रही है, आप टाइम दीजिए, मैं आपको गड़बड़ बताना चाहता हूँ। उन्होंने नहीं किया। मजबूरन मेरे को हाई कोर्ट जाना पड़ा। हाई कोर्ट की जांच हुई, बहुत सारे अधिकारी पकड़े गए, बहुत सारे फाइनेंसर पकड़े गए।
और अभी भी केस वो चल रहा है और एंटी करप्शन डिपार्टमेंट ने माना है कि पचपन सौ से ज़्यादा ऑटो वालों के साथ इस कोरोना काल में धोखा हुआ है, सरकार को बार बार चेताने के बावजूद।
सर, लेकिन यहाँ पर तो arvind kejriwal कल भी जिस तरीके से वो कोर्ट में खुद के ही खुद वकील बन बैठे, वो तमाम दलीलें वहाँ पर दे रहे थे, लेकिन वो ये कहते हैं बार बार कि मेरे ऊपर कोई केस नहीं है, ये जो है ये राजनीतिक षड्यंत्र है, साजिश है, कोई भ्रष्टाचार का मामला नहीं है, ये BJP का पूरा जो है खेल है, इस तरीके के आरोप लगाते हैं। लेकिन आप जैसे जब aam aadmi party से जुड़े लोग ये बताते हैं कि किस तरीके का भ्रष्टाचार हुआ है, तो क्या arvind kejriwal उनकी पार्टी इस बात का जवाब दे पाएगी?
बेशर्म लोग जो होते हैं ना, बेशर्म लोग, उनको कोई शर्म नहीं होती और वो अपनी बेशर्मी पे भी खुश होते हैं कि देखा, वो हम लोगों को BJP का एजेंट बताएंगे, किसी को कांग्रेस का एजेंट बताएंगे कि ये तो बिक गई या फलाने हैं ढमकाने हैं। आपके सामने मैं दिल्ली ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में ए, मतलब फेयर रिवीजन कमेटी का मेंबर रहा हूँ, ट्रांसपोर्ट को देखता था, हेल्पलाइन देखता था, सब कुछ देखता था। आज भी मेरे का, मुझे नहीं पता था आप आ रहे हो, आज भी मेरे कपड़े फटे हुए हैं, आज भी हम उसी हालात में ऑटो ड्राइवर हूँ। इतना सब होने के बावजूद जिनको हमने मंत्री बनाया, जिनको हमने विधायक बनाया, या जो हमारे ऊपर के अधिकारी थे, सब करोड़ों अरबों रुपए में घूम रहे हैं। ईमानदारी का कोई पैमाना नहीं है, यह खुद के अंदर से एक विश्वास होता है। हम कल भी विश्वास के साथ खड़े थे, आज भी खड़े हैं, सीना ठोक के बात करते हैं। अगर किसी के अंदर दम है तो आए, चैलेंज करें मेरी इस बातों के ऊपर कि मैं गलत बोल रहा हूँ। आए, कोर्ट में चलते हैं ना इनकी बेईमानी के खिलाफ, आए मेरे ऊपर दावा करें, ये ठोके दावा, हमारी पूरी टीम खड़ी है, किसी ने भी कुछ कहा हो उन सबकी जिम्मेवारी मैं लेता हूँ, दावा ठोकें, इनको नंगा कर दूंगा, इतने सबूत है मेरे पास इनके खिलाफ। यहाँ पे ना दिल दुखता है, दिल दुखता है कि मेरा बेटा इंजीनियरिंग कर रहा था डीटीयू में उस समय में, उसको मास्टर्स करनी थी, मैंने कहा रुक जा बेटा, पढ़ाई यहीं तक, बस बहुत हो गया। छोटा बेटा सोनीपत में इंजीनियरिंग कर रहा था, उसको रुकवा दिया। बिटिया की शादी के पैसे थे, हम इस लड़ाई के बीच में घर में बैठ के खा गए। गाड़ी नहीं है, आज मैं किराए की गाड़ी चला रहा हूँ। मेरे साथ हजारों ऐसे ऑटो वाले हैं जिन लोगों ने किराए की गाड़ियाँ पे आ गए, अपनी गाड़ियाँ बिक गई, उनके घर बिक गए, बीमारियां लग गई, मुकदमे हो गए।
मुकदमे हुए मुकदमे हुए मुकदमे हुए जुर्माने हुए।
इनकी गाड़ी के पीछे पोस्टर लगाने के ऊपर जुर्माने हुए दस दस हजार रुपये का, वो हम लोगों ने जेब से भरे।
हम्म, वो भरे आपने।
तो ये क्या मजाक बना रखा है इन लोगों ने, इन लोगों को मूर्ख समझते हैं। मैम सबसे बड़ी गुनाह होता है किसी के विश्वास को धोखा देना। इन्होंने देश को धोखा दिया, इन्होंने मतदाता के विश्वास को धोखा दिया। दोबारा से ये लालच ला के, मैम एक चीज़ बताओ, सरकार का पैसा दे रहे हैं ये, क्या अपना पैसा दे रहे हैं ये? सरकारी पैसा है ना। ये कहते हैं सरकार को सुविधा मिलती है तो जनता को क्यों ना मिले। तो सरकार, जनता पाँच सौ रुपये वाली टॉयलेट सीट पे बैठती है, आप कैसे चार लाख की टॉयलेट सीट पे बैठते हो बताओ ना। हर के घर में चार लाख की टॉयलेट सीट क्यों नहीं लगवा रहे? हर के घर में आठ लाख का पर्दा क्यों नहीं लगवा रहे?
इन्होंने सिर्फ हर इंसान की औकात देख ली, कोई बिजली पे मर गया, कोई पानी पे मर जाएगा। मैंने बताया कि ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी में कोई दारू पे मर जाएगा, ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी में करप्शन चल रहा है जी, आपको कार्रवाई करनी चाहिए सीएम साहब।
कोई दारू पे मर जाएगा।
मैंने दो तीन छापे भी लगवाए, तो इन्होंने मेरे को कहा इंदर ये बताओ कि यार हर साल फिटनेस पे कितना खर्चा आता है दलाली लगा के। मैंने कहा सात आठ हज़ार रुपये आ जाता है जी। तो कहते दस हज़ार रुपये हर साल मैं ऑटो वाले के अकाउंट में डाल दूंगा। वहाँ पे मेरा विवाद हुआ कि जनाब दस हज़ार रुपये आप ऑटो वाले के अकाउंट में डालने की बात करते हो, करप्शन क्यों नहीं कर रोकना चाहते आप?
एंटी मनी लॉन्ड्रिंग होगी ना अभी।
आप क्यों नहीं भ्रष्टाचार रोकना चाहते? इन्होंने हमारी फिटनेस फ्री कर दी, फिटनेस की दो सौ रुपये की टिकट लगती वो फ्री कर दी, लेकिन आज उस फिटनेस करवाने के लिए चार से पाँच हज़ार रुपये लग जाते हैं हमारे।
यानी जिसने भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाई उसका मुंह बंद करने की कोशिश और पैसा जो है उनकी जेब में डालने की कोशिश केजरीवाल ने की और खुद को कट्टर ईमानदार बोला।
बेशक बेशक यही नहीं, ईमानदार कब तक मैम, आखिर कभी ना कभी तो नकाब उतरेगा। ये नकाब उतर गया है। अब ये Modi सरकार को या किसी को भी कहते हैं तो मेरे को नहीं लगता, मेरे को पूरा विश्वास है कि जितनी भी जांच एजेंसियां हैं वो अपनी साख को तो गंवाएंगी नहीं किसी के कहने पर भी, कोई भी हो। अगर उनके पास सबूत है तो ऑनरेबल कोर्ट उनके ऊपर है। अभी ऑनरेबल कोर्ट को अगर ये कहते हैं कोर्ट बिक गई तो लानत भेजता हूँ इनके ऊपर। जो जीत रहे अब खुद के हक में फैसला है तो कोर्ट की तारीफ करते हैं, इनके खिलाफ आए तो ये कोर्ट को भी नंगा करने से नहीं चूकते। उस कोर्ट को कि आज भी मैं जानता हूँ कि मेरे को वहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसा लगता है न्याय लेने में या पुलिस में जाने में डर लगता है, लेकिन आम आदमी का विश्वास कोर्ट के ऊपर और पुलिस के ऊपर ही है।